हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ke bazar पर। और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं sail के ऊपर, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के ऊपर। 81 रुपीस पर दोस्तों स्टॉक ने क्लोजिंग दी है। मेटल्स में गिरावट क्यों होती हुई देखने को मिल रही है? फ्राइडे के सत्र में टॉप लूजर की श्रेणी में था दोस्तों मेटल। और अब आगे क्या करना चाहिए स्टॉक में, क्योंकि दोस्तों एस जी एक्स निफ्टी 250 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रही है। क्या बाय ऑन डिप की स्ट्रैटेजी रखनी है या फिर सेल ऑन राइज की स्ट्रैटेजी अपनानी है? सब कुछ इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। और 10 अक्टूबर के क्या टारगेट्स हो सकते हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आप देख सकते हैं gold prices rises again as dollar edges lower. तो आप देख सकते हैं डॉलर का और मेटल्स का एक बहुत गहरा नाता है। अगर डॉलर का रेट बढ़ता है तो मेटल नीचे होता हुआ देखने को मिलता है, और अगर डॉलर का भाव कम होता है तो मेटल्स आपको बढ़ते हुए देखने को मिलते हैं। तो gold as a precious metal बढ़ता हुआ देखने को मिलता है जब जो डॉलर का रेट है वो कम होता हुआ देखने को मिलता है। और अभी आप करंटली अगर डॉलर का रेट देखें तो 82 रुपीज़ के भी ऊपर डॉलर का रेट चल रहा है। एंड अगर अपन देखें जब sail का हाइस था लगभग 130 140 का, तब डॉलर का जो भाव था वो लगभग 70 से 75 के जोन्स पर था। तो काफ़ी तगड़ी दोस्तों डॉलर में तेज़ी आती हुई देखने को मिली है। प्लस सरकार ने एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई है, उसके बाद से दोस्तों मेटल्स की जो आप कह सकते हैं कि दुर्दशा होती हुई देखने को मिली है। लगभग जितने भी मेटल स्टॉक्स है, स्टील स्टॉक्स है, वो सब अपने 52 वीक लोज टच करके आए हैं। एंड डेफिनेटली दोस्तों अगर अपन बात करें फ्राइडे के सत्र की भी, तो डेफिनेटली लो एंड से एंड में काफ़ी अच्छी रिकवरी मार्केट में आती हुई देखने को मिली, जिसके चलते स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के स्टॉक ने लगभग अगर अपन देखें लो से एक रुपये ऊपर क्लोजिंग दी है। वहीं अब अगर बात करें दोस्तों एक और खबर की, तो following OPCS announcement of supply reductions in crude prices have continued to rise while the rupee has dropped to the fresh low as a result, hawkish remarks from Fed officials he added. तो सारा का सारा जो मेटल मार्केट है फॉरेन का एंड ऑल का, तो डेफिनेटली उससे जो ओपेक की बैठक हुई जिससे क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़े, उससे डेफिनेटली दोस्तों स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया का प्राइस डिटर्मिनेशन होता हुआ देखने को मिलता है। प्लस दोस्तों अभी कंपनी ने स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने लगभग 604 करोड़ का डिविडेंड सरकार को देती हुई देखने को मिलेगी, सरकार की होल्डिंग सबसे ज़्यादा है इस कंपनी में। वहीं अगर अपन बात करें क्लोजिंग की, तो 1.5% नीचे दोस्तों फ्राइडे के सत्र में ये स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ आया है। एंड आप देख सकते हैं दोस्तों पिछले 5 दिनों में 7.5% की तेजी स्टॉक ने करी है। Almost seventy two rupees, seventy four rupees के लेवल से मैंने आपको बोला था कि स्टॉक में खरीदारी करके चले, और लगभग 82 का स्टॉक ने हाई टच किया है। तो काफ़ी अच्छा मुनाफा होता हुआ देखने को मिला। और मेरी यही सलाह है दोस्तों, अगर आप निवेशक हैं तो ये रेंज काफ़ी अच्छी है, 75 से 80 की रेंज काफ़ी अच्छी है। इस रेंज में जब भी शेयर आए तो खरीद कर चले स्टॉक को, क्योंकि दोस्तों लगभग दोस्तों स्टॉक ने 3 से 4 बार इस लेवल को छुआ है और बार बार स्टॉक ने रिवर्सल दिया है। तो मेरी यही सलाह है, अगर आपके पास स्टॉक है तो 75 का आप स्टॉप लॉस लेके चलिए, और अगर आप खरीदना चाहते हैं स्टॉक को तो 75 से 80 की रेंज एक बहुत बढ़िया रेंज होगी स्टॉक को खरीदने की। मैं अगर बात करें फॉरेन मार्केट्स की, तो आप देख सकते हैं दोस्तों S G X Nifty 244 points नीचे ट्रेड कर रही है, नैस्डैक 420 पॉइंट्स नीचे ट्रेड कर रहा है। तो आपने ये बात नोटिस करी होगी जब आईटी गिरता है तो मेटल गिरता है, जब मेटल बढ़ता है तब आईटी बढ़ता है। तो ये दोनों जो काउंटर्स है वो एक साथ चलते हुए देखने को मिलते हैं। और होप सो कल के दिन मार्केट रिकवर करते हुए देखने को मिले आपको एंड में। और मेरी यही सलाह है दोस्तों, अगर एट्टी रुपीज़ थर्टी थर्टी पैसे का लेवल स्टॉक तोड़ता है, जो कि फ्राइडे का इसका लो था, तो गिरावट डेफिनेटली सेवेंटी एट तक बन सकती है। इसलिए मेरी यही सलाह है, हायर साइड पर बाय करें स्टॉक को, 82 का लेवल तोड़े तभी स्टॉक में आप खरीदारी करके चले इंट्राडे पर्सपेक्टिव से। मैं अगर आप देख सकते हैं पिछले पांच सेशंस में डॉलर का रेट कितना बढ़ता हुआ देखने को मिला है, 82 83 पर डॉलर का रेट ट्रेड कर रहा है। और एक साल में आप देख सकते हैं साढ़े दस परसेंट का उछाल दोस्तों डॉलर के रेट में आता हुआ देखने को मिला है। और अभी आपको निफ्टी का अगर मैं चार्ट दिखाऊं तो एक साल में निफ्टी में 3.52% की गिरावट आती हुई देखने को मिली है। तो सारा सारा आप कोरिलेशन समझ सकते हैं डॉलर का एंड अपने, अ, निफ्टी का। मैं अगर अपन बात करें स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तो 12.12 मिलियंस की वॉल्यूम दोस्तों स्टॉक के अंदर आती हुई देखने को मिली है। डेढ़ रुपए ऊपर, दो डेढ़ रुपए की गिरावट दोस्तों स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है। एंड अगर अपन बात करें इंट्राडे में हाई का तो लगभग 82.10 का इंट्राडे में हाई। और मेरी यही सलाह है दोस्तों, 82.10 का जो इंट्राडे का स्टॉक का हाई है वो हाई एक बार स्टॉक क्रॉस कर दे मंडे के सेशन में, देन ओनली आप स्टॉक में एंट्री बनाइएगा। अगर अपन बात करें कंपनी की स्टैटिस्टिक्स की तो आप देख सकते हैं कंपनी में कोई बुराई नहीं है। 131 की बुक वैल्यू है, 10.8% का डिविडेंड यील्ड है और लगभग दोस्तों 10 रुपए की कंपनी की फेस वैल्यू। लेकिन खराबी कहाँ आती हुई देखने को मिल रही है तो दोस्तों जो फ्राइडे का डेटा है उसमें जो डिलीवरी परसेंटेज है वो मात्र 20% है। अब तक का सबसे लोवेस्ट डिलीवरी परसेंटेज दोस्तों फ्राइडे के सेशन में आता हुआ देखने को मिला और इसका जो इंपैक्ट है वो स्टॉक पे मंडे को जरूर पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं अगर बात करें स्टॉक के रेजिस्टेंस की तो एट्टी टू रुपीज टेन पैसे इज अ मेजर रेजिस्टेंस। अगर वो रेजिस्टेंस क्रॉस कर दिया देन एट्टी फोर रुपीज तक की जगह स्टॉक में बन सकती है। लेकिन लोअर साइड पर एट्टी रुपीज ट्वेंटी पैसे का जो इसने लो लगाया है वो अगर शेयर तोड़ देगा तो सेवेंटी एट फिफ्टी तक की जगह स्टॉक में बन सकती है। इसलिए मेरी यही सलाह है, अगर आप फ्रेश पोजीशंस ले रहे हैं स्टॉक में, बाइंग की सलाह रख रहे हैं तो एट्टी रुपीज ट्वेंटी पैसे का जो लेवल है उसको आप स्टॉप लॉस लेके जरूर चल सकते हैं। मैं अगर सेंटीमेंट्स की बात करें तो सेंटीमेंट्स अभी भी स्टॉक में पॉजिटिव है, लोग अभी भी दोस्तों इसको बाय की श्रेष्ठता में ही रख रहे हो। डेफिनेटली रिटेल सेंटीमीटर ये बता रहा है कि स्टॉक में यहाँ से और अच्छी तेजी बन सकती है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं स्टॉक के इंट्राडे के चार्ट्स पर और कल के एंड लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पर चर्चा करते हैं। तो फ्रेंड्स मैं स्टॉक के चार्ट्स पर आ गया हूँ, एक आपको इंडिकेशन दिखाता हूँ मैं। ये देख सकते हैं दोस्तों आप, ये जो टाइम था लगभग दोस्तों सितंबर 15 का था, जब शेयर का भाव चल रहा था 84, वहां से गिरता है लगभग 74 का लो लगाता है, फिर वहां से तेजी कर रहा है। तो अकॉर्डिंग टू द चार्ट्स कि एक रिवर्सल का पैटर्न स्टॉक में बन रहा है और ये रिवर्सल का पैटर्न खत्म कब होता हुआ देखने को मिलेगा, जब शेयर आपको एट्टी फोर रुपीज़ फिफ्टी पैसे के लेवल क्रॉस करता हुआ देखने को मिलेगा। एट्टी फोर फिफ्टी एक शॉर्ट टर्म पे हायर साइड पर अगर लेवल तोड़ता है शेयर देन डेफिनेटली 90 से 95 रुपी तक की जगह भी स्टॉक में बन सकती है। बट डेफिनेटली ग्लोबल जो सिचुएशन अभी दिखा रहा है, मुझे लगता है कि सेवेंटी एट रुपीज़ तक का लेवल आपको स्टॉक फिर छूता हुआ देखने को मिल सकता है और फिर वहाँ से एक अच्छी रिकवरी स्टॉक में आती हुई देखने को मिल सकती है। तो मेरी यही सलाह है, वेट एंड वॉच की आप स्ट्रैटेजी रखिएगा मंडे के सेशन में, और मंडे के सेशन में चांसेस काफ़ी हाई है कि मेटल पे काफ़ी तगड़ा इंपैक्ट पड़ता हुआ देखने को मिल सकता है। अब अगर इंट्राडे की एक और बार मैं अगर आपको स्ट्रैटेजी बता दूं तो मेरी यही सलाह है दोस्तों, हाई का वेट करूंगा मैं एट्टी टू रुपीज़ टेन पैसे का। जब तक ये लेवल नहीं आएगा तब तक आप इस स्टॉक को खरीदारी करके ना चले। एंड लोअर साइड पर अगर आप बिकवाली करना चाहते हैं स्टॉक में तो एट्टी रुपीज़ ट्वेंटी पैसे का लेवल होगा। अगर वो लेवल स्टॉक तोड़ देगा तो गिरावट सेवेंटी एट रुपीज़ तक स्टॉक में बन सकती है। तो दोनों ही सलाह है मेरी, बाइंग तभी करनी है जब एट्टी टू का लेवल तोड़ेगा स्टॉक, और सेलिंग तभी करनी है जब एट्टी रुपीज़ का लेवल स्टॉक तोड़ेगा। तो ये दोनों लेवल्स आपको समझ में आ गए होंगे दोस्तों। और भी अगर आपकी कोई, कोई क्वेरी हो तो ज़रूर मेरे को आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो दोस्तों that's it for video, thank you friends watching this video.